Hello guys, welcome back to an another video. आज हम बात करेंगे ऑन Firm Ground एक शॉर्ट स्टोरी के बारे में जिसके राइटर हैं JatinBala. Jatin Bala एक बंगाली दलित राइटर हैं। तो अब हम स्टोरी की बात करें तो स्टोरी का जो मेन फोकस है वो है वायलेंस जो कि दलित्स के ऊपर किया जाता है उसके बारे में। तो स्टोरी के जो मेन करेक्टर हैं वो है हालदार, जो कि ब्राह्मण्स के ख़िलाफ़ अपनी आवाज़ उठाते हैं और उनके जो पूरा फैमिली है उसको रिड कर दिया जाता है। अब बात करते हैं स्टोरी के बारे में। स्टोरी स्टार्ट होती है एक शुद्रा मैन हालदार से, जो कि एक बहुत ही वेल बिल्ट और टॉल आदमी है। वो हमेशा अपने दिन की शुरुआत नदी में जो है नहाने से स्टार्ट करता है और वही उसका एक प्रैक्टिस है you know सालों से। तो अक्टूबर का मंथ चल रहा होता है, ब्राह्मण्स इकट्ठा हो जाते हैं वहाँ पे रिचुअल जो लिबरेशन है उनके फोर फादर्स का वो करने के लिए। तो वहाँ पे क्या होता है, वो अपने जो मंत्र जाप है वो कर रहे हैं और ऐसे आ, कप शेप बना के हाथों का उससे पानी है जो पौर कर रहे हैं, जैसा कि मैंने पिक्टोरियल फॉर्म में दिखाया भी है। तो वो वहाँ पे नहा रहा होता है तो एक गोकुल चक्रवर्ती नाम के आदमी होते हैं, वो नोटिस करते हैं कि ये तो कोई ब्राह्मण नहीं है, देखा देखा भी नहीं लग रहा है, कौन ये। फिर थोड़ा सा पास जाके देखते हैं, ओ हालदार। फिर वो बोलते हैं अच्छा अच्छा, शायद ये ना हमारे जो रिचुअल्स हैं डेड के उसको ऑब्जर्व कर रहा होगा, शायद सीख रहा होगा कुछ स्लोगन्स वगैरह। तो फिर वो बोलते हैं हालदार को कि अच्छा तुम ये ऑब्ज़र्व कर रहे हो रिचुअल को। बोलता नहीं नहीं, मैं ना अपनी फील्ड्स को पानी दे रहा हूँ ऐसे कप शेप हाथों को करके, और जब पानी पौर करता हूँ तो मेरी फील्ड्स में जाके गिरता है। फिर वो बोलता है गोकुल की ये क्या नॉनसेंस है, ऐसे कैसे हो सकता है। बोलता है जैसे तुम्हारा तुम्हारे फोर फादर्स के पास पहुँच रहा है, ऐसा मेरा मेरी फील्ड्स में पहुँच रहा है। अब गोकुल चक्रवर्ती बहुत ज़्यादा you know इस चीज़ से वो हो जाता है, गुस्सा हो जाता है। बोलता है कि ओ ब्राह्मण्स के साथ मजाक करोगे, अब तुम शूद्र ऐसा इतनी हिम्मत करोगे। फिर वो बोलता है कि सर देखिए रिवर तो आपका प्राइवेट प्रॉपर्टी है नहीं, तो अब मैं कुछ भी कर सकता हूँ यहाँ पे, आप मुझे नहीं टोक सकते हैं। तो फिर उसको वार्निंग दी जाती कि देखो गांव में रहना है, बसना है यहाँ पे, तो ये ज़्यादा बकवासबाजियाँ मत किया करो हमारे साथ, तमीज़ से रहो, अपने औकात में रहो, इस तरह की उसको बातें बोली जाती हैं। उसके बाद क्या होता है, कुछ समय बाद एक आनंदपुर विलेज के हेडमैन होते हैं बबीनाचार्य रॉय। तो जो ये हमारे हालदार हैं ये एक वो हैं मिस्त्री टाइप, मेसन बोलते हैं ना, तो घर बनाने का काम करते हैं। तो जो ये है हेडमैन है आनंदपुरा विलेज के, वो डिसाइड करते हैं कि वो अपनी जो पुश्तैनी घर है ना उसको रिबिल्ड करेंगे। अब हालदार पे उनका पूरा विश्वास था कि Haldar is a you know very dedicated man और ये काफ़ी अच्छा काम करेगा। वो बहुत ही टायरलेसली अपना ऑनेस्ट तरीके से सारा काम करता है।
लेकिन अब ब्राह्मण्स को तो वो बात चुभी हुई थी कि कैसे इसने हमारा मजाक उड़ा दिया। तो वो प्लान करते हैं कि भाई इसका कुछ तो करना पड़ेगा, अदरवाइज़ अगर आज ये ये चीज़ें बोल रहा है, आज हमें मजाक उड़ा रहा है हमारा, कल हमारे सिर पे चढ़ेगा, तो इसको औकात तो दिखानी पड़ेगी इसकी। तो वो पूरा प्लान करते हैं। तो क्या होता है, जो आनंदपुरा विलेज के हेडमैन थे बबीनाचार्य रॉय, उनसे घर, उनके जो घर पे क्या हो जाता है, ज्वेलरी की चोरी हो जाती है। जो टेंपल के डेटी होते हैं उनके जो गले का हार होता है वो चोरी हो जाता है। अब सारे ब्राह्मण इकट्ठा होते हैं तो वो बोलते हैं कि भाई देखो ब्राह्मण्स तो क्यों चोरी करेंगे, ये जो हालदार आता है ना इसने चोरी किया होगा। अब पूरा क्लेम लगा दिया उस पर, क्योंकि उनका तो एक टारगेट ही ये था कि इसने मॉक किया है हमें एंड will punish हम। उसके बाद क्या होता है, हालदार को बुलाया जाता है। Haldar was clueless about it कि हो क्या रहा है। तो हालदार आता है तो उसे पूछा जाता है कि भाई तुमने ऐसा किया है क्या? He denied and he was too confident क्योंकि उसकी कुछ गलती ही नहीं थी, तो ही जस्ट डिनाइड दैट और बहुत ही केयरफ्री तरीके से वो खड़ा था। लेकिन ब्राह्मण्स ऐसा उसको क्लेम करते कि भाई तुमने ही किया है और तुम ये ऐसा झूठ बोल रहे हो अभी। तो उसके बाद क्या होता है, Haldar was tied to the tree और उसको बहुत ज़्यादा मारा गया। उसके बाद क्या होता है, उसको मार रहे हैं मार रहे हैं। उसके बाद जब ये हेडमैन चले गए तो वहाँ पे जो ब्राह्मण खड़े थे वहाँ पे, वो सारे उसको बोलते हैं कि देखो ऐसे जाता है पानी फोर फादर्स के पास, क्या पता चल गया जो हम नदी में ऐसे कर रहे थे तो वो कैसे जाता है। मतलब वो उसको ऐसा रियलाइज़ करवाना चाहते हैं कि जो तुमने हमारे खिलाफ उस दिन आवाज़ उठाई उसका बदला ये है कि जो दलित हैं उसके अंदर इतनी हिम्मत आई कहाँ से कि वो ब्राह्मण्स के अगेंस्ट आवाज़ उठा रहा है। कि अगर कोई भी ऐसा करेगा तो हम एक ऐसा एग्जाम्पल सेट करना चाहते हैं पूरी सोसाइटी के लिए कि उसको ऐसे ही पनिश किया जाएगा। फिर जो सारे ब्राह्मण्स हैं वो उसके घर की तरफ जाते हैं हालदार के, और जो उसकी वाइफ है और उसका जो बच्चा है उसको घर से निकाल देते हैं और उसकी वाइफ के कपड़े भी टीयर करने की कोशिश करते हैं। हालदार को बहुत पीटा जाता है, बहुत ज़्यादा, तब तक कि वो बिल्कुल वीक ना हो जाए। उसकी वाइफ को और उसके बच्चे को गांव से निकाल दिया जाता है। When Haldar came back to his house तो उसकी जो वाइफ और बच्चा है उसे नहीं मिलते हैं। तो उसे बहुत ज़्यादा रिग्रेट होता है कि ये जो मैंने करा था उस दिन, मैंने जस्ट एक बात ही तो बोली थी, they were also mocking me and I also asked them. तो सिर्फ एक दलित के बोलने से कितना जो उसकी लाइफ है उसके ऊपर इम्पैक्ट पड़ता है, उस चीज़ के बारे में यहाँ पे इस स्टोरी में दिखाया गया है कि जो दलित हैं those are shown as the voiceless figure, कि अगर वो वॉइसलेस रहेंगे तभी वो जी सकते हैं सोसाइटी में, अदरवाइज़ अगर वो ज़्यादा इंटेलेक्चुअल बनने की कोशिश करेंगे तो उनको ऐसे ही एक्सप्लॉइट किया जाएगा। Then the second thing is that कि जो ब्राह्मण्स के रिचुअल्स हैं उनके बारे में भी यहाँ पे शो किया गया है कि अगर हम जो हायर कास्ट के रिचुअल्स हैं उनके अगेंस्ट या फिर उनको ना फॉलो करें तो भी हमें एक्सक्लूड कर दिया जाएगा सोसाइटी से। So we have to follow all the rituals and whatever this upper caste people say in order to sustain our life. तो ये जो पूरा एक्सप्लॉयटेशन है और सब्जुगेशन है दलित्स का, वो इस स्टोरी में बहुत अच्छे से दिखाया गया है। Hope you get that. If you have any queries please drop them in the comment box. Thank you so much.